This news is presented by Yuvan trading company Didwi Tikkar Hamirpur. सभी प्रकार के पावर टूल्स, इंडस्ट्रियल टूल्स और आटा चक्की इत्यादि के लिए संपर्क करें।
माननीय मुख्यमंत्री द्वारा पूरे प्रदेश में ई-गवेर्नेंस यानी कि ई परिवहन व्यवस्था को लागू कर दिया गया था और सभी जगहों में ये बहुत इफेक्टिवली चल रही है। आ, इसमें सभी प्रकार की सेवाएं जो हैं आप आज की डेट में घर बैठे ले सकते हैं, आ, अपने घर से ले सकते हैं, लोक मित्र केंद्र में ले सकते हैं जहाँ पर आपके पास फैसिलिटी घर पे नहीं हो। हमारे जो कॉमन सर्विस सेंटर्स हैं वहाँ पर ये उपलब्ध ले सकते हैं। और यदि कोई हमारे कार्यालय में भी आए तो भी ये काम जो है इलेक्ट्रॉनिक मोड पे ही होता है, उसकी मदद की जाती है ताकि उसको ये हम फिज़िकल जो लोगों का आना जाना ऑफिस में है उसको टोटल डिस्करेज करना चाहते थे शुरू से, सरकार की भी ऐसी मंशा रही है, तो उसको जो है पूरी तरह से प्रदेश में लागू कर दिया गया है। ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए जिसमें एक ड्राइविंग टेस्ट देना पड़ता है और गाड़ियों की फिटनेस, ये दो ऐसे इशू हैं जिसके लिए फिज़िकली अपीयरेंस ज़रूरी है। बाकी सारी चीज़ें जैसे आपकी कोई आपने गाड़ी की ट्रांसफ़र करना हो, आपको हाइपोथिकेशन बैंक से हटानी हो, और भी कोई कहीं ऑनलाइन आपको परमिट लेने हो, तो उसके लिए आपको ऑफिस आने के लिए कहीं ज़रूरत नहीं है। अब ये धीरे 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 लोगों में अडेप्टेबिलिटी मैं समझता हूँ कि आ जाएगी, थोड़ा समय हर चीज़ में लगता है। काम हमारी तरफ से विभाग की ओर से ये कर दिया गया है और अब जैसे जैसे लोगों की अडेप्टेबिलिटी होगी, लोगों का आना ऑफिस की तरफ बिल्कुल कम हो जाएगा और ये काम घर बैठे किए जा सकते हैं।
ई टिकटिंग भी क्या शुरुआत होगी?
देखिए, ये तो आ, आ, इस चीज़ को आप जानते हैं कि भारत सरकार और हिमाचल सरकार दोनों का ये है कि डिजिटल ट्रांजैक्शन सारी हो, तो उस दिशा में भी, डिजिटल ट्रांजैक्शन की दिशा में भी ये है कि हम सबसे रिक्वेस्ट करते हैं, जो हमारी बसेस भी है, प्राइवेट ऑपरेटर्स हैं, टैक्सीज ऑपरेटर्स हैं, उन सबसे भी हम टाइम टू टाइम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि जितना डिजिटल मोड में ट्रांजैक्शन कर सकें उतना सबके लिए बेनिफिट इसमें रहेगा। और ये जो अनावश्यक जो है वो पैसों का जहाँ ट्रांजैक्शन रहता है उससे उसको अवॉइड किया जा सकता है और डिजिटल ट्रांजैक्शन जो है वो की जा सकती है। तो ये मुझे लगता है कि ये एक आध वर्ष में ये सब चीज़ें फैसिलिटेट हो ही जाएंगी और ये सब जो डायरेक्ट कैश का जो कंसेप्ट है ये बस बसों की ट्रांजैक्शन में भी मुझे लगता है ये समाप्त हो जाएगा।
जी सर, स्वर्ण जयंती परिवहन योजना।
ये बिल्कुल ठीक बात आपने कही। देखिए, हम शिक्षा के लिए स्कूल में जाते हैं, अब जो हम प्रारंभिक पाठ पढ़ते हैं शायद वो हमको बहुत लंबे समय तक याद रहते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ड्राइविंग स्कूल भी एक ऐसी ऐसा ही संस्थान है जहाँ पर जा कर के हम लोग अपने फंडामेंटल्स को अंडरस्टैंड करते हैं ड्राइविंग के। ड्राइविंग की स्किल्स को लर्न करने से पहले बेसिक फंडामेंटल्स क्या हैं, तो उसको अगर अच्छे से हम लोग सीख लें, उसमें ऑनेस्टी और इंटीग्रेटेड रख, रखें, तो मैं नहीं समझता कि कोई दिक्कत कहीं आ सकती है। इसमें काफ़ी शिकायतें मिलती हैं, मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि आ, जो लोग ड्राइविंग सीखने जाते हैं वो सीधे ही उनको स्टीयरिंग पे बिठा दिया जाता है, ये काफ़ी गलत है।
पहले दो दिन उनको क्लासरूम के अंदर कोचिंग होती है, उसमें उनको पूरे रूल्स रेगुलेशंस के बारे में बताया जाता है। उसके बाद अब सिमुलेटर्स की व्यवस्था भी ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल्स में आ रही है और हम उसको उसको बढ़ावा भी दे रहे हैं। उसके लिए हम कोई एक व्यवस्था भी ऐसी करने का हमारा कार्यक्रम है कि सब लोगों को हम प्रोत्साहित करें कि वो सिमुलेटर्स लें। उसमें आर्टिफिशियली आदमी लर्न करता है कि ड्राइविंग कैसे करते हैं, तो उसको एक पूरा स्किल जो है उसके अंदर मिलता है। उसके बाद वो प्रैक्टिकली फिर धीरे धीरे गाड़ी पर आता है। गाड़ी पे भी जो ट्रेनिंग सीखी जाती है वो डबल स्टीयरिंग कंट्रोल के सिस्टम में सीखी जाती है और उसमें ट्रेंड इंस्ट्रक्टर ही जो है वाहन चला सकता है। हमने ये सभी को आ, सभी को ये कह रखा है और आपके माध्यम से भी मैं कहना चाहता हूँ कि यदि कोई इस तरह की इस तरह के कई मामले हमारे ध्यान में भी आए हैं जहाँ पर इस तरह की कई बार इरेगुलरिटी नज़र आती है तो उनके खिलाफ जो है वो सख्त कार्रवाई की जाती है। ऐसे में उनके ड्राइविंग स्कूल का जो है वो पंजीकरण भी जो है वो रद्द भी किया जाता है। तो इसमें एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि CIRT पुणे से हमने संपर्क किया है। अभी हाल ही में मुख्य सचिव महोदय की अध्यक्षता में बैठक हुई थी, उसमें ये निर्णय लिया गया था कि इन सभी ड्राइविंग स्कूल का थर्ड पार्टी ऑडिट कराया जाएगा, यानी कि वो एक इस प्रोटोकॉल में जानने वाली एक बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, भारत सरकार की ऑर्गेनाइजेशन है, जो इसमें जितने भी हमारे ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल्स हैं इसका पूरा तरह से ऑडिट करेगी कि क्या ये व्यवस्थित हैं, क्या ये सही मायने में संचालित हो रहे हैं और कि यहाँ पर कोई इरेगुलरिटी है। तो उसके बाद उसकी रिकमेंडेशन आने के बाद भी अगर कहीं लगता है कि ठीक नहीं है और वहाँ पर आवश्यक कार्रवाई की जानी है तो उसको अमल में लाया जाएगा, ताकि चालक को जो नियम अपनाने हैं उसके साथ कहीं कोई दिक्कत ना हो और रोड पर उसने आना है तो उसके साथ अपनी जान के साथ साथ और बहुत लोगों की जान उसके हाथ में होती है, तो इसको हम इंश्योर करने जा रहे हैं।
कब से शुरुआत हो जाएगी सर इसकी थर्ड पार्टी?
इसके साथ इसके लिए उनके साथ पत्राचार हो चुका है और मुझे लगता है शीघ्र ही लगभग अक्टूबर के अगले माह के बीच में कार्य को प्रारंभ कर दिया।